हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों आज हम फिर आए हैं आपके लिए दो सबसे शानदार इलेक्ट्रिक स्कूटर का कंपैरिजन लेके आए हैं दोस्तों, जिसमें हम बात करने वाले हैं Ather 450S और उसके साथ ही हम कंपैरिजन करने वाले हैं Ola S1 Air। दोनों ही सबसे शानदार इलेक्ट्रिक स्कूटर हैं। तो देखते हैं आज की कितना प्राइस डिफरेंस है, क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या फीचर्स हैं, रेंज में कितना डिफरेंस आ रहा है और अंत में एक ओवरव्यू करेंगे कि कौन सी आपके लिए बेटर रहेगी या कौन सी आपको महंगी पड़ने वाली है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों प्राइसिंग की ही, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा प्राइस ही है। तो Ather 450S आपको जो एक्स शोरूम पड़ रही है वो है एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की, और जो आपको गाड़ी ऑन रोड पड़ने वाली है वो पड़ने वाली है दोस्तों एक लाख चालीस हज़ार के आसपास। तो डेढ़ लाख के आसपास की ये गाड़ी पड़ने वाली है। अब देखते हैं इसमें ऐसे क्या फीचर्स हैं कि आपको डेढ़ लाख की लेनी भी चाहिए या नहीं। और इसके साथ ही अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air को, तो Ola S1 Air की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और आपको जो ऑन रोड पड़ने वाली है दोस्तों वो पड़ने वाली है एक लाख तीस हज़ार रुपये की। तो पूरा दस हज़ार का प्राइस डिफरेंस आ रहा है दोनों ही इलेक्ट्रिक स्कूटर में। अब देखते हैं वो दस हज़ार में क्या-क्या कटौती कर रहे हैं और इधर Ather 450S में आपको दस हज़ार रुपये में क्या-क्या बेनिफिट मिल रहे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं कि रेंज कितनी मिल रही है दोनों ही गाड़ियों में पर चार्ज पर। तो Ather 450S में आपको जो कंपनी क्लेम कर रही है वो है 90 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है True Range पर चार्ज पर। तो दोस्तों इतनी ही आपको रेंज मिल जाती है, हमें 90 के आसपास की रेंज मिल चुकी है, बट उसमें आपको गाड़ी थोड़े तरीके से चलानी होगी। अगर आप थोड़ा भी गाड़ी को एक्सेलरेट ज़्यादा करेंगे तो आपको रेंज थोड़ी सी कम मिलने वाली है, डिपेंड करता है आप कैसी गाड़ी चलाते हैं। और इसके साथ ही अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air की, तो Ola S1 Air में जो सर्टिफाइड रेंज बता रखी है दोस्तों वो है 125 किलोमीटर की। तो इसमें आप मान के चलिए कि आपको 110 से 115 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है। तो रेंज के मामले में कहीं ना कहीं Ola S1 Air थोड़ी सी आगे है। चलिए एक बार टॉप स्पीड के बारे में भी जान लेते हैं। तो टॉप स्पीड दोनों में ही 90 किलोमीटर की बता रखी है कंपनी ने, और दोनों ही टॉप स्पीड 90 किलोमीटर तक भाग जाती हैं, यानी कि दोनों ही गाड़ियां हमने 90 किलोमीटर तक भगा रखी हैं। अब बात कर लेते हैं कि दोनों में कौन-कौन से हमें मोड्स दिए गए हैं। तो Ather 450S में आपको तीन मोड दिए गए हैं, eco mode, ride mode and sports mode. और इसके साथ ही Ola S1 Air में भी आपको तीन मोड दिए गए हैं, eco mode, normal mode and sports mode. ये जो कंपनी ने रेंज बताई है 125 किलोमीटर की ओला में और 90 किलोमीटर की एथर में, ये आपको इको मोड की रेंज बताई है। यानी कि अगर आप नॉर्मल मोड या स्पोर्ट्स मोड में चलाएंगे या फिर एथर में राइड मोड में या स्पोर्ट्स मोड में चलाएंगे तो आपको जो रेंज मिलने वाली है वो कम मिलने वाली है दोस्तों। तो चलिए अब बात कर लेते हैं एक्सेलरेशन की, गाड़ी कितनी तेज उठती है, कितना जान है गाड़ी में। तो दोस्तों Ather 450S आपको सिर्फ 3.9 सेकंड्स में 0 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भाग जाएगी। तो एक्सेलरेशन के मामले में ये गाड़ी बड़ी ही ज़बरदस्त है। और इसके साथ ही अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air को, तो दोस्तों वो इससे भी ज़्यादा ज़बरदस्त है, यानी कि 3.5 सेकंड्स में वो 0 से 40 किलोमीटर की स्पीड पकड़ लेती है दोस्तों। तो एक्सेलरेशन दोनों ही गाड़ियों का शानदार है, Ola S1 Air का थोड़ा सा बेहतर है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ फीचर्स की, जो कि सबसे शानदार इसमें फीचर्स दिया गया है दोनों ही इलेक्ट्रिक स्कूटर में, इसकी डिस्प्ले। तो Ather 450S में आपको सात इंची की बहुत ही शानदार टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलेगी, जिसमें आपको जो फीचर्स मिलेंगे वो डीप व्यू डिस्प्ले मिलेगी, टर्न ऑन नेविगेशन यानी कि आप नेविगेशन टर्न कर सकते हैं, आप कॉल उठा भी सकते हैं, रिजेक्ट भी कर सकते हैं, आप म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं और पार्किंग असिस्टेंस भी आपको मिल जाता है। और इसके साथ ही अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air में, तो उसमें भी आपको सात इंची की ज़बरदस्त टच स्क्रीन देखने को मिल जाएगी दोस्तों। उसमें भी आपको बिल्ट इन नेविगेशन मिलेगा, म्यूज़िक पार्टी मोड मिलता है जिसमें आप म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं, कॉलिंग कर सकते हैं, आप अपने डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हैं और आप अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर को स्क्रीन से ही अनलॉक भी कर सकते हैं। तो ये तो है इन दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के फीचर्स। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि वो जो दस हज़ार एक्स्ट्रा Ather 450S ले रही है उसमें आपको क्या अलग से फीचर दे रही है। तो उसमें दोस्तों आपको ऑटो होल्ड का फीचर मिल जाता है, यानी कि आपकी गाड़ी खुद ब खुद होल्ड हो जाएगी अगर वो गाड़ी थोड़ी सी ढलान पे है, यानी कि वो गाड़ी पीछे एकदम से नहीं जाएगी जैसे अदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या फिर अदर व्हीकल्स जाते हैं। तो ये उसका एक अच्छा फीचर हमें देखने को मिला। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि बूट स्पेस दोनों में कितना मिल रहा है, क्यों तो Ather 450S में आपको 22 लीटर का शानदार बूट स्पेस मिलने वाला है। बट अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air के साथ, तो ओला ने तो दोस्तों कमाल कर दिया है, 34 लीटर का यानी कि 34 लीटर का आपको एक शानदार बूट स्पेस मिलने वाला है, जिसमें आप दो हेलमेट आराम से रख सकते हैं, आपका घर का काफ़ी सामान इसमें रख सकते हैं, बहुत बड़ा बैग भी इसमें रख सकते हैं। तो बूट स्पेस के मामले में Ola S1 Air काफ़ी आगे निकल गई है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सस्पेंशन की। तो Ather 450S में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेंगे दोनों ही साइड, और Ola S1 Air में आपको ट्विन टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाएंगे फ्रंट में, और रियर में double shocker with dual tube suspension मिल जाते हैं। और फ्रेंड्स दोनों ही गाड़ियों में साइड स्टैंड सेंसर दिए गए हैं, यानी कि आप सेंसर आपका ऑन हो जाएगा जैसे आपका साइड स्टैंड लगेगा। बट Ather 450S में एक अलग ही फीचर दिया गया है, वो है ऑटो इंडिकेटर कट ऑफ, जो कि एक शानदार फीचर है दोस्तों। इसमें जैसे ही गाड़ी आपकी पूरा टर्न एक बार ले लेगी तो आपके इंडिकेटर्स खुद ब खुद कट ऑफ हो जाएंगे। तो ये आपको फीचर Ola S1 Air में नहीं मिलने वाला है। दूसरा फीचर जो आपको Ather 450S में मिलेगा वो है friends guide me home light. इसमें आपकी जो लाइट है इलेक्ट्रिक स्कूटर की वो 20 सेकंड तक जलती रहेगी। जब आप अपनी गाड़ी को टर्न ऑफ कर देंगे उसके 20 सेकंड बाद भी वो लाइट जलती रहेगी। तो ये एक अच्छा फीचर Ather 450S में आपको मिल जाएगा। ये फीचर आपको ओला में नहीं मिलेगा। इसके अलावा जो फीचर आपको अलग से मिलता है वो है गो इनकॉग्निटो, जो कि आपको Ola S1 Air में नहीं मिलने वाला है दोस्तों। तो काफ़ी सारे फीचर्स Ola S1 Air में मिस हैं, बट टॉप स्पीड और रेंज Ola S1 Air में आपको बेहतर मिल रही है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कलर वेरिएंट्स की। तो Ather 450S में आपको सिर्फ चार कलर वेरिएंट देखने को मिलेंगे।
एंड अगर हम Ola S1 Air में देखें तो उसमें आपको छः बहुत ही शानदार कलर वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। अब Ather 450S में एक और शानदार फीचर दिया गया है दोस्तों, वो है इसकी सेफ्टी से रिलेटेड फॉल सेफ। अगर आपकी गाड़ी गिर जाए तो आपका जो भी पावर है वो बिल्कुल कट ऑफ हो जाती है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं दोस्तों। एक तो बैटरी को कोई हार्म नहीं होगा, गाड़ी में आग वगैरह लगने की कोई समस्या नहीं पैदा होगी। तो ये फीचर्स एथर में बहुत ही सोच समझ कर बनाए गए हैं दोस्तों। ये फीचर्स Ola S1 Air में कहीं ना कहीं मिस है, जो कि होने चाहिए थे। बात कर लेते हैं दोस्तों ब्रेकिंग सिस्टम की। तो Ather 450S में आपको डुअल डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल रहा है, but Ola S1 Air में आपको सिर्फ कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल रहा है। डिस्क ब्रेक ना तो रियर में है ना ही फ्रंट। तो ब्रेकिंग सिस्टम के मामले में Ather 450S काफ़ी आगे निकल गई है Ola S1 Air से। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जो कि है चार्जिंग टाइम। तो Ather 450S में जो चार्जिंग टाइम लग रहा है पूरी गाड़ी को चार्ज करने के लिए, वो लग रहा है दोस्तों आठ घंटे छत्तीस मिनट, यानी कि एट आवर्स थर्टी सिक्स मिनट्स लग रहे हैं चार्ज होने में, जो कि एक बहुत लंबा समय है। 90 किलोमीटर की रेंज और साढ़े आठ घंटे से ज़्यादा ये गाड़ी चार्ज होने में ले रही है, तो ये कहीं ना कहीं इसका एक ड्रॉबैक है दोस्तों। बट अगर हम कंपेयर करें Ola S1 Air से, तो Ola S1 Air में सिर्फ पाँच घंटे ले रही है गाड़ी फुल चार्ज होने में और आपको 125 किलोमीटर तक की रेंज दे देगी। तो रेंज के मामले में, चार्जिंग टाइम के मामले में और स्क्रीन के फीचर्स के मामले में Ola S1 Air ठीक है, बट अगर आपको कुछ अलग ही फीचर चाहिए, यानी कि अदर फीचर्स जो कि शानदार हैं, वो आपको Ather 450S में मिलेंगे। बट अगर हम प्राइस को कंपेयर करें तो Ola S1 Air आपको दस हज़ार सस्ती पड़ने वाली है as compare to Ather 450S। तो दोस्तों ये था एक फुल ओवरव्यू जिसमें हमने कंपेयर किया है Ather 450S को एंड Ola S1 Air को। आशा करता हूँ आप लोगों का कंफ्यूजन जो आपके माइंड में होगा वो दूर हुआ होगा और आपको आसानी रहेगी कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, कौन सी गाड़ी आपकी फैमिली के लिए बेटर है या नहीं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोस बेहतर लग रही हैं, अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको लेटेस्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की सारी जानकारी प्रोवाइड करते हैं, बिल्कुल राइट जानकारी प्रोवाइड करते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो बेहतर लगी तो इसे शेयर भी कीजिएगा दोस्तों। वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।